नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
साठ चालीस niyojan niti के विरोध में आंदोलन तेज करने का फैसला। niyojan niti को लेकर छात्रों का गुस्सा शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। विधानसभा घेराव के दौरान गुरुवार को हुए लाठीचार्ज के बाद छात्रों का आंदोलन शांत होने के बजाय और तेज होने वाला है। छात्र संगठनों ने विधानसभा घेराव के दौरान हुए लाठीचार्ज की निंदा करते हुए साठ चालीस niyojan niti वापस होने तक आंदोलन जारी रखने का ऐलान किया है। छात्र नेता एस अली ने इसकी घोषणा करते हुए कहा है कि छात्रों पर बर्बरतापूर्ण ढंग से की गई लाठीचार्ज ने सरकार के रुख को स्पष्ट कर दिया है। छात्रों का यह आंदोलन अचानक नहीं था, बल्कि इसकी घोषणा पहले से की गई थी। राज्य भर से छात्रों का जुटान राजधानी में होगा, यह प्रशासन को भी पता था। छात्र शांतिपूर्ण मार्च कर रहे थे, मगर इस दौरान उन्हें पीटा गया, जिसमें कई छात्र घायल हो गए। उन्होंने कहा है कि प्रशासन की इस बर्बरतापूर्ण रवैया से छात्र डरने वाले नहीं हैं, बल्कि इसका विरोध और भी तेज होगा। उन्होंने कहा है कि सरकार ने niyojan niti को लेकर जो फैसले लिए हैं, उससे बिहार, यूपी, बंगाल सहित विभिन्न राज्यों के लोगों के लिए नौकरी के द्वार खोल दिए गए हैं, जो कहीं न कहीं यहाँ के स्थानीय छात्रों को अवसर से वंचित करने जैसा है, जो किसी भी हालात में यहाँ के लोग स्वीकार नहीं करेंगे। मौसम विभाग के अनुसार बारिश से फिलहाल Jharkhand के लोगों को निजात नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग ने 26 मार्च के बाद फिर से मौसम बदलने का अनुमान लगाया है। इसके तहत राज्य के जिलों में बारिश होने के आसार हैं। बता दें, मौसम पूर्वानुमान में मौसम केंद्र Ranchi ने 25 मार्च को राज्य भर में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने की भविष्यवाणी की है। वहीं 26 मार्च रविवार को राज्य के पश्चिमी, मध्य और दक्षिणी जिलों जैसे गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, Ranchi, खूंटी, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम में आसमान में बादल छाने, मध्यम दर्जे की मेघ गर्जन, कुछ इलाकों में वज्रपात और तेज रफ्तार से हवा के झोंकों के साथ बारिश की संभावना जताई गई। इन जिलों के लिए 26 मार्च के लिए वज्रपात का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। Jharkhand में कोरोना का आतंक, सक्रिय मामले 22। कोरोना के नए वेरिएंट एक्स बी बी एक पॉइंट एक छः को लेकर राज्य सरकार अलर्ट है। कुछ राज्यों में कोरोना के केस बढ़ रहे हैं, इसे लेकर भी राज्य सरकार अलर्ट मोड में है। बता दें, राज्य में भी हाल के दिनों कोरोना के कुछ एक्टिव केस मिले हैं। इससे पहले यहां एक भी एक्टिव केस नहीं था। लगभग तीन माह बाद एक्टिव केस की संख्या यहां दो डिजिट में पहुंच चुकी है। राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों के सिविल सर्जन को उन मरीजों की जांच के निर्देश दिए हैं जिनमें कोरोना के लक्षण हैं। कोरोना जांच की गति बढ़ाने को भी कहा गया है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा जारी अपडेट रिपोर्ट के अनुसार राज्य में वर्तमान में कोरोना के 22 एक्टिव केस हैं। ये सभी केस Ranchi, देवघर, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार तथा रामगढ़ से दर्ज हुए हैं।
पारा शिक्षकों के समायोजन के प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। सुप्रीम कोर्ट में टेट पास पारा शिक्षकों की सेवा नियमित और समान काम के बदले समान वेतन देने के मामले की सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट जस्टिस दिनेश महेश्वरी एवं जस्टिस संजय कुमार के खंडपीठ ने Jharkhand सरकार को नोटिस जारी करते हुए जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। इस संबंध में सुनील कुमार यादव एवं अन्य की ओर से हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ एसएलपी दाखिल की गई है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट ने 16 दिसंबर 2022 को इनकी याचिका खारिज कर दी थी। इसके बाद प्रार्थियों ने सुप्रीम कोर्ट से एसएलपी दाखिल की है। प्रार्थियों की ओर से अदालत को बताया गया कि पारा शिक्षक के पद पर वह 15 साल से अधिक समय से काम कर रहे हैं, सभी टेट पास हैं और शिक्षक बनने की सभी योग्यता रखते हैं। Jharkhand सरकार बेरोजगारों को लाठी की मार नहीं, नौकरी दे, दीपक प्रकाश। भारतीय जनता पार्टी के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद ने niyojan niti का विरोध कर रहे छात्रों पर लाठीचार्ज के बाद राज्य सरकार पर हमला बोल दिया है। दीपक प्रकाश ने कहा है कि राज्य की सरकार बेरोजगार युवाओं पर लाठीचार्ज करने की बजाय उन्हें रोजगार दे। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार की वादा खिलाफी की वजह से Jharkhand के युवा आंदोलित हैं। राजधानी Ranchi में विधानसभा घेराव करने के लिए जा रहे बेरोजगार छात्रों, नौजवानों पर लाठीचार्ज और आँसू गैस के गोले दागे जाने की दीपक प्रकाश ने शुक्रवार को भर्त्सना की है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand की महागठबंधन सरकार ने लगभग साढ़े तीन साल का कार्यकाल पूरा कर लिया है। लोक लुभावन वादे करके सत्ता में आई यह सरकार अब बेरोजगार युवाओं का दमन कर रही है। सरहुल पर बोले cm Hemant, आदिवासी छात्रावास का होगा कायाकल्प। हर तरफ हर्ष उल्लास और जश्न का माहौल है। मांदर नगाड़े की थाप और थिरकते कदम, सरना स्थलों में पूरी विधि विधान से प्रकृति की पूजा अर्चना। दरअसल सदियों से चली आ रही यह परंपरा बताती है कि प्रकृति पर्व सरहुल का आदिवासी समाज में कितनी अहमियत है। बता दें, सरहुल सिर्फ एक त्यौहार नहीं है, यह प्रकृति से जुड़ाव का प्रतीक है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ये बातें करमटोली स्थित आदिवासी छात्रावास में आयोजित सरहुल महोत्सव को संबोधित करते हुए कही। इस अवसर पर उन्होंने सरना स्थल में पारंपरिक विधि विधान से पूजा अर्चना की और मांदर बजाकर लोगों के साथ खुशियां बांटी। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर कहा है कि छात्रावासों को सुसज्जित करने और जरूरी सुविधाएँ उपलब्ध कराने का सरकार ने निर्णय लिया है। छात्रावासों के जीर्णोद्धार का कार्य भी शुरू हो चुका है। इस कड़ी में आदिवासी छात्रावास को भी नया आयाम देने की कार्ययोजना बन चुकी है। Jharkhand में शराब मामले की जांच में जुटी आयकर विभाग की टीम। आयकर विभाग की टीम राज्य में शराब कारोबारियों के आय व्यय का हिसाब किताब खंगालने में जुटी हुई है। इस क्रम में योगेंद्र तिवारी के dumka देवघर स्थित ठिकानों पर आयकर विभाग ने सर्वे में पंद्रह करोड़ की अघोषित संपत्ति का पता लगाया।
अभी ऐसे कई शराब कारोबारी आयकर के निशाने पर हैं जिनकी कुंडली खंगाली जा रही है। आयकर विभाग ने पूर्व में हाई कोर्ट में दाखिल अपनी शपथ पत्र में बताया था कि उनकी टीम योगेंद्र तिवारी सहित कई व्यक्तियों व समूहों के कथित वित्तीय अनियमितता की जांच कर रही है। उनको राज्य के 24 जिले में शराब की सप्लाई करने के लिए लाइसेंस मिला था। लाइसेंस के लिए कितने की लेन देन हुई और कहां से इतना धन आया, इसकी जांच में भी आयकर विभाग की टीम लगी हुई है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने बजाया मांदर। Ranchi विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा संकाय में आयोजित कार्यक्रम में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मांदर बजाकर लोगों को सरहुल की शुभकामनाएं दी। इस मौके पर राज्यपाल ने कहा है कि जनजातियों का गौरवशाली इतिहास रहा है, इसकी सभ्यता एवं संस्कृति अत्यंत ही समृद्ध रही है। हमारे जनजातियों की कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा एवं रीति रिवाज की विश्वव्यापी पहचान है। यह प्रकृति प्रेमी हैं और यह इनके पर्व त्योहारों एवं अनुष्ठानों में झलकता है। उन्होंने राज्यवासियों को प्रकृति पर्व सरहुल की बधाई देते हुए कहा है कि सरहुल सिर्फ एक पर्व ही नहीं बल्कि मानव जीवन और प्रकृति के बीच अटूट संबंध का उदाहरण है। सरहुल यह संदेश देता है कि प्रकृति के बिना मनुष्य का अस्तित्व नहीं है। राहुल गांधी की सदस्यता जाने को हेमंत सोरेन ने बताया आपातकाल। राहुल गांधी की सदस्यता खत्म होने पर Jharkhand के नेताओं ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। एक तरफ जहां cm Hemant सोरेन ने इसे आपातकाल बताया है, वहीं दूसरी ओर बीजेपी ने इस फैसले का स्वागत करते हुए राहुल गांधी से माफी मांगने की मांग की है। बता दें, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त कर दी गई है। केरल के वायनाड से सांसद राहुल गांधी पर हुई कार्रवाई के बाद सभी राजनीतिक दलों में हलचल बढ़ गई है। पाहन की भविष्यवाणी, इस वर्ष Jharkhand में सामान्य होगी बारिश। Jharkhand में सरहुल को लेकर आदिवासी समाज में काफी उत्साह है। सुबह पाहन ने सरहुल की पूजा की। बीती रात को जल रखाई रस्म के दूसरे दिन सुबह में घड़ा का पानी देख पाहन ने बताया है कि इस वर्ष Jharkhand में मानसून की बारिश सामान्य होगी। इसके अलावा पाहन ने समस्त मानव के कल्याण के लिए विशेष पूजा की है। बता दें, प्रकृति से प्रेम, आपसी सौहार्द और सामूहिकता का पर्व सरहुल पूरे Jharkhand में हर्षोल्लास के साथ धूमधाम से मनाया जा रहा है। Jharkhand के बड़े त्योहारों में से एक सरहुल को लेकर हर तरफ अखड़ा सजा हुआ है। Ranchi के बेड़ो में दो समुदाय आमने सामने, पदाधिकारी कर रहे कैंप। Jharkhand के Ranchi जिले के बेड़ो थाना क्षेत्र के करांजी गांव में धार्मिक स्थलों पर बजने वाली ध्वनि विस्तारक यंत्रों को लेकर दो समुदाय आमने सामने हो गए हैं। घटना शुक्रवार रात की है। बता दें, ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया है कि धार्मिक स्थल से ध्वनि विस्तारक यंत्रों के बजने के बाद दोनों पक्ष सड़क पर आमने सामने हो गए। पुलिस पदाधिकारियों ने समझा बुझाकर दोनों पक्षों के लोगों को अपने अपने घर भेजा है। पुलिस की तत्परता से कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है। स्थिति तनावपूर्ण है लेकिन नियंत्रण में है। डीएसपी रजत मणिक बाखला ने दोनों समुदायों को अफवाहों पर ध्यान नहीं देने की अपील की है।
सरहुल पर पारंपरिक वेशभूषा में लोकसभा पहुँचे सांसद संजय सेठ। Ranchi के अल्बर्ट एका चौक का नजारा शुक्रवार को बदला बदला हुआ सा था। सरहुल का उल्लास देखते ही बन रहा था। लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा था। शोभा यात्रा के दौरान उन्नीस सौ बत्तीस खतियान व सरना धर्म कोड की मांग भी की गई। बता दें, Ranchi के सांसद संजय सेठ सरहुल पर्व के अवसर पर Jharkhand के पारंपरिक वेशभूषा में लोकसभा सत्र में भाग लेने पहुँचे। इस दौरान उन्होंने सांसद भवन में कई सांसदों से मुलाकात की और उन्हें सरहुल की विशेषता बताते हुए शुभकामनाएँ दी। सांसद श्री सेठ ने अपने क्षेत्र Ranchi के लोगों को भी सरहुल की बधाई और शुभकामनाएँ दी। उन्होंने कहा है कि लोकसभा के सत्र को लेकर वे अपने क्षेत्र में नहीं हैं और यहाँ के सरहुल पर्व पर मनाया जाने वाला उत्साह और सेवा कार्य उन्हें बहुत याद आ रहा है। Jharkhand ग्रामीण डाक सेवकों की बहाली में गड़बड़ी, जांच के आदेश। Jharkhand ग्रामीण डाक सेवक की बहाली में बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा की आशंका के बाद विभाग ने जांच का आदेश दे दिया है। जानकारी के अनुसार कई अभ्यर्थियों ने मैट्रिक पास का डुप्लीकेट सर्टिफिकेट जमा किया है। जमा अंक प्रमाण पत्र में कई अभ्यर्थियों के सौ प्रतिशत अंक हैं। पंद्रह सौ सतासी अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट में नब्बे प्रतिशत से अधिक अंक हैं। जांच में अभ्यर्थियों के अंक पत्रों को देखकर विभाग भी हैरान है। इसके बाद विभाग ने सर्टिफिकेट की जांच का आदेश दिया है। एससी ओबीसी अभ्यर्थी गुलाब कुमार दास, आरव राज, सुमन आनंद, नवीन कुमार, रोहित कुमार के सौ प्रतिशत अंक हैं। आज से 31 मार्च तक रद्द रहेगी चार ट्रेनें। देवघर के मोहनपुर हंसडीहा नई ब्रॉडगेज लाइन परियोजना के संबंध में pre non intercooling non intercooling कार्य के कारण 25 मार्च से 31 मार्च तक ट्रैफिक व पावर ब्लॉक लिया जाएगा। इस दौरान कई ट्रेनें रद्द रहेगी तथा कुछ ट्रेनों के समय में बदलाव किया गया है। यह जानकारी आसनसोल रेल मंडल की ओर से प्रेस रिलीज जारी कर दी गई है। इसमें बताया गया है कि 25 से 31 मार्च तक गोड्डा हंसडीहा गोड्डा, dumka हंसडीहा, हंसडीहा भागलपुर, भागलपुर हंसडीहा भागलपुर ट्रेन रद्द रहेगी। मांदर की थाप पर थिरके गुमला एसपी। गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने सरहुल पर्व पर भाईचारगी का अटूट मिसाल पेश किया है। रमजान शुरू होते ही एसपी रोजा रखे हुए हैं। इसके बाद भी वे सरहुल पूजा में शामिल हुए। चंदाली स्थित सरना स्थल पर पूजा की, जहां एसपी भाग लिए। वे पूरे पूजा के दौरान उपस्थित रहे। पूजा के दौरान सिर पर सफ़ेद रंग की पगड़ी और कानों में सरई फूल लगाए हुए थे। रोजा के बावजूद वे अपने कंधे पर मांदर टांग लिए और पूरे उत्साह और उमंग से मांदर बजाए। सरना गीत के दौरान एसपी मांदर बजाते हुए थिरके भी। सरना स्थल में पूजा के बाद एसपी गुमला शहर में निकाले गए शोभा यात्रा में भी शामिल हुए। विधि व्यवस्था को लेकर शहर का भ्रमण किया। जुलूस में शामिल हुए लोगों से शांतिपूर्ण तरीके से जुलूस में भाग लेने की अपील भी की गई।
Jharkhand बजट सत्र सीएम ने दिखाए आक्रामक तेवर। विधानसभा के बजट सत्र के अंतिम दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति पर डटे रहने की घोषणा कर एक तीर से कई निशाने लगाने की कोशिश की। इससे उनके विरोधियों को झटका लगा है, जो यह सोच रहे थे कि वे बैकफुट पर होंगे। सोरेन ने स्पष्ट कर दिया है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित स्थानीयता नीति उनका मुद्दा पहले भी था और आगे भी रहेगा। उन्होंने यह कहकर भी चौंकाया कि लंबी छलांग लेने के लिए शेर की तरह वे दो कदम पीछे गए हैं। इससे स्पष्ट है कि उनके तर्कस में कई तीर हैं जिससे वे विरोधियों पर हमलावर होंगे। एक मायने में उन्होंने गेंद भाजपा के पाले में भी यह कहकर डाल दिया कि पार्टी उन्नीस सौ बत्तीस की समर्थक है या उन्नीस सौ पचासी की। Jharkhand में बिजली दर बढ़ाने को लेकर होगी जन सुनवाई। राज्य विद्युत नियामक आयोग Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के टैरिफ पिटीशन पर सभी प्रमंडलों में जन सुनवाई करेगा। टैरिफ पिटीशन वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए फाइल की गई है, जिसके आधार पर बिजली दर का निर्धारण होगा। जन सुनवाई तीन अप्रैल से तेरह अप्रैल तक होगी। राज्य विद्युत नियामक आयोग ने सभी प्रमंडलों के लिए जन सुनवाई की तिथि जारी कर दी है। इससे पहले Jharkhand बिजली वितरण निगम ने बीते ग्यारह फरवरी को टैरिफ प्रस्ताव जारी कर आम जनता से आपत्ति व सुझाव मांगा था। उत्पाद विभाग ने घटाया 500 करोड़ का राजस्व लक्ष्य। Jharkhand में नई शराब नीति के चलते राजस्व में गिरावट को देखते हुए उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग ने वर्तमान वित्तीय वर्ष में अपने राजस्व लक्ष्य को करीब 500 करोड़ रुपए घटा लिया है। विभाग ने 2500 करोड़ के राजस्व लक्ष्य को कम करते हुए अपना पुनरीक्षित अनुमान 2050 करोड़ रुपए कर लिया है। बता दें, विभाग ने अपने नए लक्ष्य को लगभग पूरा भी कर लिया है। विभागीय अधिकारी की माने तो उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग ने अब तक करीब 2000 करोड़ रुपए का राजस्व लक्ष्य पूरा भी कर लिया है। टीबी मुक्त भारत में Ranchi को गोल्ड मेडल। विश्व यक्ष्मा दिवस पर बनारस में हुए एक कार्यक्रम में Ranchi को गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। Ranchi को यह मेडल टीबी उन्मूलन में बेहतरीन काम करने के लिए मिला है। बता दें, विश्व यक्ष्मा दिवस पर शुक्रवार को वाराणसी में आयोजित कार्यक्रम में टीबी उन्मूलन के क्षेत्र में लक्ष्य के अनुरूप कार्य करने के लिए Ranchi जिले को गोल्ड मेडल प्रदान किया गया। इस मेडल को Jharkhand के स्टेट टीबी अफसर डॉक्टर रंजीत प्रसाद ने ग्रहण किया। इससे पहले 2022 में वर्ल्ड टीबी डे पर आयोजित कार्यक्रम में लोहरदगा जिले को उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कांस्य पदक मिला था। 27 मार्च को Jharkhand कैबिनेट की मीटिंग। आगामी 27 मार्च को Jharkhand कैबिनेट की मीटिंग होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इसकी अध्यक्षता करेंगे। 27 मार्च को प्रोजेक्ट भवन सभागार में होने वाली इस अहम मीटिंग में राज्य में विकास से जुड़ी महत्वपूर्ण योजनाओं पर चर्चा के बाद अहम फैसले लिए जाएंगे।
गौरतलब है कि मीटिंग दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से शुरू होगी। बता दें कि पिछली कैबिनेट मीटिंग में राज्य की हेमंत सोरेन सरकार ने साठ चालीस पर आधारित नियोजन नीति को पारित कराया था। हालांकि उक्त नियोजन नीति का Jharkhand के युवाओं द्वारा विरोध किया जा रहा है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध के बारे में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.